हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फ्रेंड STUDY CIRCLE channel में। और चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम लोग knowledge of financial rules and regulation के बचे हुए क्वेश्चन, और इसके पहले जो भी क्वेश्चन करवाए गए हैं उन सबको आप देख लीजिए प्लेलिस्ट में जाकर। और ऑडिटिंग के लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो आपको UPPCL ASSISTANT ACCOUNTANT के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आगे। और जो भी चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं स्टूडेंट, वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसके बाद इनकम टैक्स स्टार्ट हो जाएगा। और साथ ही दोस्तों वीडियो को अभी तुरंत लाइक कर दीजिए, और कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। और यहाँ तक हम लोग कर लिए थे क्वेश्चन नंबर 35 तक, और हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 36। और यहाँ पर क्या कह रहा है, बैंकों का अंकेक्षण एक उदाहरण है। बैंकों का जो अंकेक्षण होता है वो किस चीज़ का उदाहरण है? कह रहा है वैधानिक अंकेक्षण, तुलन पत्र अंकेक्षण, समवर्ती अंकेक्षण या फिर ये सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वैधानिक अंकेक्षण का जो है उदाहरण है। बैंकों का जो ऑडिटिंग है वो वैधानिक अंकेक्षण है। चलिए हम लोग थोड़ा सा इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। और यहाँ पे बता रहा है कि बैंक लेखा परीक्षा बैंकों द्वारा अपनाई गई सेवाओं और प्रक्रियाओं की समीक्षा करने की प्रक्रिया है। यह बै-, यह बैलेंस शीट की लेखा परीक्षा के साथ साथ खर्चों, खर्चों की सभी मदों की समीक्षा करने की एक नियमित प्रक्रिया है, जहां बैलेंस शीट के प्रत्येक मदों की समीक्षा की जाती है। जो बैलेंस शीट होती है उनके प्रत्येक मदों की भी इसमें समीक्षा की जाती है। तो ये आप आंसर जैसा कि बता दिए हैं कि ये क्या होता है, वैधानिक अंकेक्षण होता है, और बैंक का अंकेक्षण जो है वैधानिक अंकेक्षण का ही उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 37, लेखा परीक्षा कार्यक्रम किसके द्वारा तैयार किया जाता है? लेखा परीक्षा कार्यक्रम जो है ये किसके द्वारा तैयार किया जाता है? लेखा परीक्षक द्वारा, क्लाइंट द्वारा, लेखा परीक्षक सहायक द्वारा या फिर लेखा परीक्षक और उसके लेखा परीक्षा सहायक द्वारा। तो आंसर देने से पहले हम लोग चलते हैं एक्सप्लेनेशन पे। और यहाँ पे बता रहा है कि अंकेक्षण कार्यक्रम, अंकित अंकेक्षण कार्यक्रम, यहाँ पे थोड़ा सा मिसटाइपिंग है, अब जाके यहाँ पे सही है। देखिए अंकेक्षण कार्यक्रम जो है अंकेक्षण द्वारा तैयार किया जाता है। यह एक प्रकार का प्रपत्र है जिसमें अंकेक्षक के द्वारा किए गए कार्यों का वर्णन होता है। अंकेक्षण प्रक्रिया को अपनाने की क्रमबद्ध योजना ही अंकेक्षण कार्यक्रम कहलाती है। अंकेक्षण का कार्य प्रारंभ करने से पहले अंकेक्षण कार्यक्रम तैयार करना आवश्यक है। ठीक, अंकेक्षण कार्यक्रम में किए जाने वाले कार्यों का विवरण एवं रूपरेखा तथा कार्यों को सही ढंग से आवंटित या फिर आवंटन किया जाता है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा लेखा परीक्षक द्वारा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, याद कर लीजिएगा, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है? कह रहा है कि किसी व्यवसाय के पुस्तकों और रिकॉर्डों की प्रणालीगत परीक्षण है, अंकेक्षण, प्रमाणन, सत्यापन या फिर जांच। स्टूडेंट जो हैं कंफ्यूज किसमें होंगे? दूसरे और तीसरे में, तो कंफ्यूजन आपका दूर हो जा रहा है। और यहाँ पे इस चीज़ को याद कर लीजिए, अंकेक्षण का तात्पर्य लेखों की सत्यता की जांच करने से है, जिससे यह स्पष्ट हो सके कि वे सही रूप से संबंधित सौदे के लिए किए गए हैं, ठीक है। और इसके हिसाब से जो आंसर आपका हो जाएगा वो क्या होता है? ऑप्शन नंबर दूसरा, प्रमाणन, ठीक है, जिसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हो सकता है कि यहाँ पे इंग्लिश में वर्ड दे दे तो इसे बोलते हैं वाउचिंग, ठीक है। तो वाउचिंग और वेरिफिकेशन ये ध्यान दीजिएगा। और यदि आपने VOUCHING AND VERIFICATION चैप्टर देखे होंगे तो वहाँ पे ये क्वेश्चन जैसा कि व्याख्या होता है तो उसमें बताया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, कह रहा है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? एक सही है कोई एक। आंतरिक लेखा परीक्षा और सांविधिक लेखा परीक्षा एक ही होते हैं, ये तो पहला हो गया। दूसरा क्या कह रहा है, प्रबंधन लेखा परीक्षा और सांविधिक लेखा परीक्षा एक ही होते हैं। तीसरा कह रहा है प्रबंधन लेखा परीक्षा अनिवार्य है, और चौथा कह रहा है सांविधिक लेखा परीक्षा अनिवार्य है। तो इनमें से कौन सा सही है आप बताएं। तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, एक वैधानिक लेखा परीक्षा एक कंपनी या सरकार के वित्तीय विवरणों और रिकॉर्डों की सटीकता की कानूनी रूप से आवश्यक समीक्षा है। वैधानिक वैधानिक लेखा परीक्षा अनिवार्य होती है, ठीक। वैधानिक जो लेखा परीक्षा होती है वो कंपलसरी होती है। इसका उद्देश्य यह निर्धारित करना है कि क्या कोई संगठन बैंक बैलेंस, वही खाता रिकॉर्ड और वित्तीय लेन देन जैसी जानकारी की जांच करके अपनी वित्तीय स्थिति का उचित और सटीक प्रतिनिधित्व प्रदान करता है। तो इसके हिसाब से आपका आंसर मिल गया होगा। राइट आंसर हो जाएगा सांविधिक लेखा परीक्षा जो है वो अनिवार्य है। अगला क्वेश्चन है, प्रबंधन लेखा परीक्षा के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही है? प्रबंधन लेखा परीक्षा के बारे में पूछ रहा है कि इन में चारों में से क्या सही है। यह अनिवार्य है, वार्षिक रूप से किया जाना चाहिए, सीए द्वारा किया जा सकता है, प्रबंधन लेखा परीक्षा के लिए कोई निर्धारित नियम नहीं है। तो यदि आपने पढ़ा होगा ऑडिटिंग का पहले का जो वीडियो है वो देखे होंगे तो आंसर तो दे ही सकते हैं, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, आगे हम लोग देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। और यहाँ कह रहा है एक प्रबंधन लेखा परीक्षा इस बात का आकलन है कि किसी संगठन की प्रबंधन टीम अपनी रणनीतियों और संसाधनों को कितनी अच्छी तरह लागू कर रही है। एक प्रबंधन लेखा परीक्षा के लिए कोई निर्धारण नियम नहीं है। यह मूल्यांकन करता है कि क्या प्रबंधन टीम शेयरधारकों, कर्मचारियों, शेयरधारकों, कर्मचारियों और कंपनी की प्रतिष्ठा के हित में काम कर रही हैं या फिर नहीं, ठीक है।
तो राइट आंसर बताइए क्या हो गया आप? आपका राइट आंसर निकल कर आ गया है और वो है जो प्रबंधन लेखा परीक्षा है वो इसके लिए कोई निर्धारित नियम नहीं है। आप रिवीजन के लिए स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, जिससे एक बार तो मान लीजिए वीडियो देख ही ले रहे हैं, दूसरी बात आपका बाद में थोड़ा सा बहुत समय कम लगेगा, एक से दो मिनट लगेगा, रिवीजन कर सकते हैं, जिससे एग्जाम में गलती नहीं होगी। कह रहा लागत लेखा परीक्षा को अपनी रिपोर्ट निदेशक मंडल को जमा करनी होती है, जिसे उन्हें केंद्र सरकार को कितने दिन के भीतर फाइल करना होता है। पहला ऑप्शन क्या दे रहा है, रिपोर्ट की प्राप्ति के साठ दिन, रिपोर्ट की प्राप्ति के 120 दिन, 90 दिन या फिर 30 दिन। तो यहाँ बता रहा है कि लागत लेखा परीक्षक को अपनी रिपोर्ट निदेशक मंडल को निश्चित समय सीमा में जमा करनी चाहिए, ताकि वह केंद्र सरकार को रिपोर्ट प्राप्त करने के लिए 30 दिन के 30 दिन के भीतर फाइल कर सके और वह रिपोर्ट उचित व शुद्ध होनी चाहिए। ठीक है, तो आपका आंसर निकल कर आ चुका है और वो है रिपोर्ट के प्राप्ति के 30 दिन। ठीक है, 30 दिन के भीतर यहाँ पे 30 डेज, ठीक, 30 डेज के भीतर फाइल करना होता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों UPPCL ASSISTANT ACCOUNTANT के लिए, ठीक, ये जो वीडियो है बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है आपके लिए, एग्जाम के लिए। जो भी स्टूडेंट वीडियो को देख रहे हैं अभी तक लाइक नहीं किया है तो कम से कम लाइक कर दीजिए, और कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। बहुत जल्द ही एक चैप्टर और बचा हुआ है ऑडिटिंग का, ऑडिटिंग का चैप्टर वो कंप्लीट कराने के बाद फिर इनकम टैक्स स्टार्ट हो जाएंगे। हो सकता है कि उसमें अकाउंट्स के भी कुछ क्वेश्चन मिक्स करके करवाया जाए, ठीक है। और बहुत जल्द ही एग्जाम से रिलेटेड अपडेट आपको मिल जाएगी। और वीडियो दोस्तों लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, तैयारी करते रहें। Take care, bye bye.